पटना में बीजेपी नेता की गोली मार कर हत्या कर दी गई बाइक सवार दो हमलावरों ने बीजेपी नेता अजय पर ताबर तोड़ कोलिया बरसा दी इसमें बीजेपी नेता अजय की जान चली गई और इस घटना के बाद से अभी तक हमलावरों का कोई सुराग पुलिस के हाथ नहीं लगा पुलिस ने ये पताया कि बीजेपी नेता अजय शाह तूद बेचने का काम करते थे अजय की बाइक सवार हमलावरों से किसी बाद पर कहा सुनी हो गई इसके बाद हमलावरों ने ताबर तोड़ कोलिया मार दी और उनकी जान चली गई गटना सीसी टीवी में कैद हो गई जिससे आपको साफ तोर पर दिख राया हो है कि ये दो शक्स जो बाइक पर हैं इनोंने ही अजय पर हमला करके उनकी हत्या कर दी पुलिस को अभी तक कोई सुराग नहीं मिला है ये हमलावर कौन थे कोई मार कर दी लेगी इस समन में एस पी सब्सक्राइब कर दिख रहे हैं और आज पास इतने भी सिस्टीवी फुटेजर्स अगरे हैं इस सब्सक्राइब कर रहे हैं अभी तक के नुसंदान में यह आया है कि उसने दो व्याद बाद तरही बाइक कायब ये वारे गटना का दो दो पिख सर्व रहे हैं और बीजेपी नेता की हत्या के बाद अब आरजडी भी ये सवाल उठा रही है कि खुद नेता ही बिहार में सुरक्षित नहीं तो कानून व्यवस्ता कैसी है और वो अंदाज लगाया जा सकता है कि जिस इलाके में यह हमला हुआ था उस इलाके में अभी देहशत कमाहूल है अब सवाल उठ रहे हैं कि कानुनी विवस्था की उपर लॉएंड ओर्डर के उपर सरकार के उपर पटना में वारदाद भी इस वक्त हुई जब कुछ दिर पहले पूर्व सीय और आर्चेडी सुपरीमो लालू प्रसादयादव उनके बेटे तिजस्वी आदव बिहार की कानुनी विस्था पर सवाल उठा रहे थे लालू प्रसादयादव ने बिहार की सोशिल मीडिया प्लाइट फॉर्म एक्स पर लिखा कि बिहार में अपराद की मची चीक पुकार ऐसे में बिहार में बीजेपी जेडियू को चोपट राजुलाल ने ये पोस्ट कल किया कि उसके बाद से ही तरीके से बीजेपी नेता की हत्या हो गई अम्मूल पार्लर है फुपा जी का मेरे उनके दुदार में घुसके कोई इनको फूप करेगी है कितने गुली लगी इसका बोयाता पता भी नहीं चल पाया है अपने असाजन दो यकीन की लागा लगा लगा थ कितने गुली उनको लगया कि जो आवाज हम सुना है अब दोनों उनको लगी कि आगल वगल लगना लगा है दो गुली चल लिए उनका मिर्तु हो गया है